Hello students, welcome back to our YouTube channel R N study success point. चलो बच्चों को आप फिर से हमारे YouTube channel R N study success point पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज की वीडियो में हम लोग क्लास नाइन्थ का विज्ञान का वर्कशीट नंबर नाइन करने वाले हैं। आज की वीडियो में हम लोग जो है विज्ञान का वर्कशीट नंबर नाइन करेंगे। आज की तारीख है छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस। और जैसा कि पता आपका जो भी वर्कशीट आ रहा था वो गति यानी कि मोशन चैप्टर एट से आ रहा था। तो आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे चाल के बारे में। तो देखो चाल होता क्या है बच्चों, हम यहाँ पे बता दें कि कोई भी वस्तु प्रति सेकंड कितना दूरी तय कर रहा है, ठीक है, प्रति सेकंड या प्रति घंटे में कितना दूरी कर रहा, कवर कर रहा है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, चाल। यानी कि तय की गई दूरी बटे में समय को हम लोग क्या बोलेंगे, चाल बोलते हैं, ठीक है। यहीं पे बताया गया कि आप लोग इस तरह से जब यात्रा करते होंगे सड़क पे तो आप लोग इस तरह का साइन बोर्ड लगा हुआ देखे होंगे, ठीक है। इस तरह से speed limit 50 kilometre per hour, 40 kilometre per hour, 15 की के एम पी एच मतलब 15 किलोमीटर पर आवर। इसका मतलब हमें ये लिखा होता है कि आप इससे ज़्यादा स्पीड नहीं चल सकते इस सड़क पे। अगर जिससे ज़्यादा आप चलेंगे तो आपका ओवर स्पीड का क्या होगा, चालान कट सकता है आपको, ठीक है। अलग अलग जगह पे इसलिए लगाया जाता है। तो हम यहाँ से ये साइन बोर्ड का मतलब यही था, ठीक है। और अलग अलग जो विभिन्न विभिन्न वस्तु होता है, ये बता रहा है वहीं पे कि विभिन्न वस्तुओं का एक निश्चित दूरी तय करने के लिए अलग अलग समय लग सकता है। तो कितना अलग अलग समय, आपको एक ए से बी तक जाना था, कोई एक पर्सन है जो इसे चलने में दस मिनट लगा रहा था, कोई एक पर्सन है इसको चलने में पाँच मिनट लगा रहा था। और इमेजिन करो कि ए से बी तक की दूरी बीस मीटर था, बीस मीटर था, ठीक है। तो इस हिसाब से हम निकाल सकते हैं कि इस पर कौन सा पर्सन का चाल, कौन ज़्यादा तेज़ चल रहा था, कौन ज़्यादा कम कर रहा तो मतलब धीमे चल रहा था, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग चाल को इसलिए निकालते हैं, चाल निकालना पड़ता है। तो चाल का फॉर्मूला आप लोग समझ गए, चाल होता क्या है, यहाँ पे भी बताया गया कि वस्तु की गति का दर उसके द्वारा एकांक समय, मतलब उस समय में कितने दूरी को कवर कर रहा है, किस गति से चल रहा है, उसी को हम लोग, ठीक है, क्या बोलेंगे, चाल बोलेंगे। यानी कि आप लोग बोल सकते हैं, हम अपने तरफ से जो डिफिनेशन हम बना रहे हैं, दूरी बटे में समय होगा, तो चाल का फॉर्मूला होगा। तय की गई दूरी किसी खास समय में तय की गई दूरी के दर को क्या बोलेंगे, चाल बोलेंगे, ठीक है। इस समय से यानी कि चाल का क्या होगा, चाल का अगर जो फॉर्मूला पूछेगा तो दूरी बटे में समय। जो चाल का एसआई मात्रक होता है वो होता है मीटर पर सेकेंड, यानी कि मीटर पर सेकेंड। और इसके सबसे बड़ी मात्रक किलोमीटर पर आवर, यानी कि जब भी हम दूरी को मीटर में लेंगे तो समय को हमेशा सेकेंड में रखना पड़ेगा, या फिर जब भी दूरी को किलोमीटर में ले रहे हैं तो समय को हमेशा आवर यानी कि घंटे में रखना पड़ेगा, ठीक है। और एक वस्तु चाल को दर्शाने के लिए हमें केवल उसकी मात्रा की ज़रूरत पड़ती है, मतलब वैल्यू का ज़रूरत पड़ता है, इसलिए एक अदिश राशि है। आपको बता दें अदिश और सदिश राशि क्या होता है। अदिश राशि जिसमें मान होता है सिर्फ, उसमें वैल्यू होता है, दिशा नहीं होता है, तो वो अदिश राशि होता है। और जिसमें दिशा और मान दोनों होता है वह सदिश राशि होता है, ठीक है। आपको आगे पढ़ेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा समझ में।
फिर यहाँ पे बोला, एक वाहन अपने निश्चित स्थान पर पहुँचने के लिए अनेक कारणों से अलग अलग गति करता है, मतलब अलग अलग चाल से वो चलता है। इसीलिए हम ऐसे स्थिति में वस्तु की यात्रा की औसत चाल निकालते हैं। और जैसे हमें यहाँ से दिल्ली से शिमला जा रहे थे, आप लोग दिल्ली से कहाँ जा रहे थे? शिमला। तो आप ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही समान गति से चल रहे होंगे, कभी आपका गति ज़्यादा होगा, मतलब कभी चाल ज़्यादा होगा आपका, कभी कम होगा। हो सकता है पहले घंटे आप लोग पचास किलोमीटर पर आवर से चले, कहीं ट्रैफिक हो गया तो बीस किलोमीटर पर आवर से चल रहे थे, कभी ज़्यादा रोड खाली होगा साठ किलोमीटर से भी चल रहे थे। तो पूरे जर्नी का, पूरे यात्रा का उसका अब चाल हमें निकालना है, तो उसके लिए हम औसत चाल निकालते हैं कि एक एवरेज स्पीड कितने से दिल्ली से आपको शिमला जाने में किस स्पीड से चले होंगे, तो हम क्या करेंगे, औसत चाल निकालते हैं। यानी कि औसत चाल का परिकरण मतलब किस तरह से निकालते हैं, तो औसत चाल जो होता है बच्चों, वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी बटे में कुल समय, मतलब वो कितना दूरी तय किया और उस दूरी को तय करने में उसे कितने समय लगा, उसी को हम लोग औसत चाल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? औसत चाल। यहाँ पे देखो एक उदाहरण देकर आपको समझाया भी गया है कि यदि कोई कार 100 किलोमीटर चार घंटे की, चार घंटे में तय की है, 100 किलोमीटर दूरी चार घंटे में तय किया है, तो यात्रा के दौरान चाल अलग-अलग ही रही होगी, इसलिए इसकी औसत चाल निकाले। तो औसत चाल क्या होगा, दूरी बटे में समय, तो दूरी को ऊपर रखें, समय को नीचे रखें, तो सौ बटे चार यानी कि पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर आ गया। उसके बाद यहाँ से आज की वर्कशीट का चार क्वेश्चन है जो हम आपको समझाएंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको चाल और औसत चाल समझ में आ गया होगा। ठीक है बच्चों, जैसा भी लगा कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताना, कोई समस्या हो, कोई प्रॉब्लम हो, कोई सुझाव देना चाहते हैं तो ज़रूर बताएं, ताकि आने वाले वीडियो में हम इसे सुधार सकें और आपकी जो भी समस्या हो उसे बता सकें। अब यहाँ से हम बताएं कि पहला जो क्वेश्चन था आपको, चाल को परिभाषित कीजिए और इसका एसआई मात्रक बताइए। तो वस्तु द्वारा इकाई समय में तय की गई दूरी को चाल कहते हैं। ठीक है, किसी भी वस्तु द्वारा इकाई समय में तय की गई दूरी को चाल कहते हैं। और गति का एसआई मतलब यहाँ पे, ठीक है, इसका एसआई मात्रक, तो आप लोग चाल लिख लेना, ये गति का नहीं है, यहाँ पे गति मतलब वही हुआ चाल, तो चाल लिख लेना आप लोग, ज़्यादा अच्छा रहेगा क्वेश्चन में चाल। ठीक है, चाल की एसआई मात्रक क्या है, मीटर प्रति सेकेंड, यानी कि मीटर पर सेकेंड शॉर्ट में ऐसे बोलेंगे, और या फिर आप किलोमीटर पर आवर भी लिख सकते हो, सबसे बड़ी एसआई मात्रक, ऐसे मीटर पर सेकेंड लिखना। ठीक है बच्चों, दूसरा जो प्रश्न था आज का, हम किसी वस्तु की संपूर्ण यात्रा के लिए चाल के स्थान पर औसत चाल की बात क्यों करते हैं? हम चाल नहीं निकाल के उसके औसत चाल की बात क्यों करते हैं, इसके बारे में बताना। तो एक वाहन अपने निश्चित स्थान तक पहुंचने के लिए अनेक कारणों से अलग-अलग गति करता है, मतलब अलग-अलग, एक समान गति से नहीं चलता, कभी ज़्यादा स्पीड होगा कभी कम होगा उसका चाल। इसीलिए हम ऐसी स्थिति में वस्तु की यात्रा की औसत गति निकालते हैं। ठीक है, यानी कि औसत गति में नहीं, यहाँ पे औसत चाल लिखना। ठीक है, थोड़ा ये ठीक है, औसत चाल निकालते हैं। ओके बच्चों, उम्मीद करते हैं ये भी समझ में आ गया होगा। तीसरा प्रश्न देखेंगे आज का वर्कशीट का कि हम किसी वस्तु की चाल शून्य, क्या किसी वस्तु की चाल शून्य हो सकती है, अपने उत्तर का कारण भी बताइए। तो हम पहले लिखेंगे हाँ, किसी वस्तु का चाल शून्य हो सकती है। अब क्यों कि जब वस्तु आराम की स्थिति में होती है, मतलब कोई आराम करेगा, नहीं चल रहा, तो कोई गति नहीं होती है और गति जो है वो शून्य होती है, ठीक है, और कोई गति नहीं करता, इस वजह से चाल, यहाँ पे देखो हमेशा चाल के जगह पे गलत आ गया गूगल ट्रांसलेटर की वजह से, चाल शून्य होती है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। आज का वर्कशीट का जो चौथा प्रश्न है बच्चों कि एक कार अपनी यात्रा के पहले घंटे 20 किलोमीटर और दूसरे घंटे 30 किलोमीटर और तीसरे घंटे 40 किलोमीटर की दूरी तय करती है, तो इस प्रकार की औसत चाल परिकलित कीजिए। इसका औसत चाल क्या होगा? तो कुल तय की गई दूरी हम निकाल लेते हैं पहले यहाँ पे, तो 20 30 40, तो यानी कि 90 किलोमीटर। आ, लिया गया कुल समय, कुल कितना समय ले रहा है, एक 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 तीन घंटे। औसत चाल क्या होता है बच्चों, कुल तय की गई दूरी बटे में समय। आप लोग ऐसे भी लिख सकते हो, पहले कुल तय की गई दूरी नीचे ऊपर और फिर नीचे समय, यानी कि नब्बे बटे में तीन, आप नब्बे बटे तीन इस ऐसे भी लिख लेना और काट के क्या आएगा, ठीक है, तीस किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा चार जो क्वेश्चन था वो भी और वर्कशीट का जो टॉपिक था वो भी। तो आज का सेशन कैसा था आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, रिप्लाई ज़रूर करें अगर जो अच्छा लगे अपने दोस्तों में ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा बच्चों इसका बेनिफिट ले सकें। फिर मिलते हैं बच्चों अगली क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।